नमस्कार दोस्तों कैसे आप रवा करते हैं आज हम आपके लेक्ते है एजिट्रोमाईस्यीन टेब्लेट , जिसकी जनकारСनी आज हम इस वीडियो मेरे आपको देने वाले हैं , इसकी डोर्ज कैसे लेंगे ? क्या साइज के साइड एफक्त होंगी जी सब जनका राज को इस वीडियो में मिलने वाली है तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप से बूलना चाहिए अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फिलिक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ता बढ़ी में बहुत ज्यादा इफ्रक्टफुली होती है यह 500 mg और 500 mg में दोनों में आती है और एर्ट्रोमाइसिन टेब्लेट फॉर्म के साथ साथ लिक्ट फॉर्म में या सस्पेंशन बोल सकते हैं और कैप्सुल्स फॉर्म में भी एविलेबल होती है इसकी बहुत सारी क् के लिए एस्ट्रोमाइसिन बहुत ही बेस्ट एंटिबैक्ट्रियल मेडिशन होती है मैं आपको दिखाता हूं यह टेब्लेट कैसी होती अंदर से श्चिर आप करेंगे के बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं होती है मार्मेट में बहुत ज्यादा छीप है एजली ऑइविलेबल हो जाती है गले में एगर फेक्शन हो जाता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं कि दोस्ट कैसा सबस्की लोगे इसको यूज़ कैसे करोगे तो ये 500 mg में होती है जो 500 mg की दोज होती है दोस्तों वह आपको लेनी होती है OD में OD का मतलब होता है दिन में एक टाइम तो आप इसको दिन में एक टाइम लेते हो आप तीन से पांच दिन इसको लेते है जैसे आपका इन्फेक्शन एंटी बेक्टियल जो आपके बॉड़ी में होते हैं वो सब को खचम कर देगी और तूफिफ्टी जो डाइसो में जो एजित्रोमाइसिन होती है उसको आप बीडी में लेते हैं बीडी का मतलब होता है कि सुबा साइम जा दिन में दो टाइम तो आप इसको मॉ आप आप दिन में लेगी जाइस